नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 27 ऑफ जनवरी 2024 के बारे में। 27 जनवरी 2024 का ये दिन आप सभी के जीवन में क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कैसे आप इस दिन की एनर्जी को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं और कैसे अपने दिन को अच्छा बनाने की कोशिश कर सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। आज का दिन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज का दिन एक तरह से न्याय और अन्याय के बीच में बैलेंस बना करके न्याय की तरफ आगे बढ़ने का दिन है। अब बैलेंस बनाना और अपने आप को न्याय की तरफ आगे बढ़ाना आसान काम नहीं होता, क्योंकि जब आप अपने जीवन में बहुत सारी गलत चीज़ों में उलझे हुए होते हैं तो गलत चीज़ों को छोड़ करके अच्छी चीज़ की तरफ आना और अच्छी चीज़ को अपनाना ये इतना आसान नहीं होता। और इसी वजह से आज का दिन आपके पास मौका है कि आप उस कठिन काम को भी बहुत आसानी के साथ कर लीजिए इन छोटे-छोटे उपायों को करके। आज के दिन में कई सारी चीजें आपको देखने को मिल सकती हैं। आज का दिन आप सभी की परीक्षा का दिन है, ये मान के चलिए। आज के दिन में सबसे पहली चीज, अपने गुस्से को, अपने अग्रेशन को बिल्कुल कंट्रोल में रखिए। जितना हो सके अपने आप को रिलैक्स रखने की कोशिश करिए। जितना हो सके अपने आप को परेशानियों से बचाने की कोशिश करिए। इरिटेट मत होइए, अग्रेसिव मत होइए और अपने आप को शांत रखने का प्रयास करिए। आज का दिन शांति को धारण करने का दिन है। इसी वजह से आज के दिन में आज की सबसे बड़ी पावर, सबसे बड़ी एनर्जी जो रहेगी वो आपका अपना मौन रहेगा। इसी वजह से आज के दिन का जो वैदिक वर्ड भी रहेगा ये भी यही रहेगा। आपको जब भी मौका मिल जाए आप इस वैदिक वर्ड का जोर से उच्चारण करें, गहरी सांस लेते हुए मौन बोलिएगा, मौन, या फिर आप बोल सकते हैं साइलेंस। और उस मौन को, उस साइलेंस को अपने अंदर फील करिए, अपने अंदर धारण करिए, तो यह आपके लिए और भी ज्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव साल रहेगा, परंतु आने वाला साल एक संघर्ष को, एक मेहनत को भी लेकर के आता हुआ नजर आता है। मतलब कि मेहनत के परिणाम देखने को मिलेंगे। आपको अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारने से बचना है ताकि आप किसी भी तरह की कोई गलती ना करें। इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। जितना आराम आराम से आप आगे बढ़ेंगे उतनी ही अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे और उतनी ही अच्छी तरीके से आप अपने इस समय को अच्छा बनाने की कोशिश जरूर कर पाएंगे।
अब बात करते हैं कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए समय अच्छा जाएगा। राशियों में सबसे पहले बात कर ली जाए तो वृषभ राशि के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा है। कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि और मीन राशि का काम आसानी से बनते हुए नजर आएगा। वहीं पर नंबर्स की बात कर लें तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर छह और नंबर आठ, नंबर नौ के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा है। अल्फाबेट्स में देखा जाए तो अल्फाबेट्स में A, H, M, P, R, T और वाई आप सभी के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। अब बात कर लेते हैं यहां पर आज के दिन में क्या रहेगा आज का एंजल नंबर जो आपके लिए रहेगा बेहद खास। आज के दिन का एंजल नंबर जो है यह है zero zero one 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 six. उम्मीद करता हूं आप इस नंबर को जब बोलेंगे तो इस नंबर की महत्वता को भी समझेंगे। जो जीरो जीरो है वो आपके साइलेंस को इंडिकेट करता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। मतलब कि जब आप जीरो बोल रहे हैं तो आप, आपको अपने आप को शांत करने की जरूरत है। जब आप वन का प्रयोग कर रहे हैं वो आपकी आत्मा से आपको कनेक्ट करता है, और जब आप सिक्स बोल रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं आत्मज्ञान को, अपने आपकी खुशी को खोजते हुए नजर आते हैं। तो इसीलिए आज का ये एंजल नंबर जो है वो आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव करेगा और आपकी कई सारी परेशानियों को चुटकी में सॉल्व करता हुआ नजर आएगा। बात करते हैं आज के अफर्मेशन के बारे में। क्या है आज का अफर्मेशन जो आपके लिए रहेगा बेहद खास? नोट कर लीजिएगा प्लीज आज का अफर्मेशन। आज के अफर्मेशन में आपको बोलना है my thoughts become my reality, my thoughts become my reality. मतलब अब आपकी सोच ही आपकी रियलिटी बनेंगे और आपकी सोच ही आपका भविष्य बनते हुए नजर आएंगे। इसी वजह से आज अच्छा सोचना बहुत ज्यादा जरूरी है। नोट कर लीजिए कि आज क्या-क्या करना है। सबसे पहले तो आज के दिन में शांत रहना है, जैसे मैंने कहा गुस्से को पूरी तरह से कंट्रोल में रखिएगा ताकि किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। आज के दिन में अगर आपके ऊपर किसी तरह का कोई लीगल मैटर चल रहा है, कोई केस चल रहा है, किसी तरह की लीगल प्रॉब्लम्स आपके लाइफ में चल रही हैं, तो उन्हें सॉल्व करने की कोशिश जरूर करिएगा। यह आपके लिए अच्छा रहेगा कि लीगल सॉल्व करने का प्रयास अगर करते हैं तो आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। आज के दिन में मन को मजबूत बना के रखिए, मन की मजबूती को रखिए तो वो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि मन जितना मजबूत रहेगा उतना ही आपको अच्छे रिजल्ट्स यहां पर देखने को मिलेंगे। आज संयम का दिन है, आज धैर्य का दिन है और आज शांति के साथ हर चीज को सॉल्व करने का दिन है। वैदिक उपाय में आपको क्या-क्या करना है जो आपके लिए बेहद खास रहेगा, ये भी आप नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज किसी विशेष कार्य से जब भी आप बाहर जाते हैं तो आज मल्टी कलर का इस्तेमाल करिए, एक से ज़्यादा कलर का कॉम्बिनेशन पहन करके चलिए तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। जब भी घर से बाहर जाते हैं तो आप सभी कोशिश करें कि नकारात्मक थॉट्स को लेकर के ना चलें, पॉजिटिव थॉट्स को लेकर के चलें, आपके लिए अच्छा रहेगा।
आज आप सभी अगर वैदिक टाइम की यहाँ पर बात करें, एक गोल्डन विश टाइम की यहाँ पर बात करें, तो समय जो रहेगा आप सभी के लिए दोपहर बारह बजकर तीस मिनट से लेकर के एक बजकर तीस मिनट का समय रहेगा, जो काफ़ी ज़्यादा उत्तम समय यहाँ पर दिखाई देता है। अब मैं आपको बताता हूँ कुछ वैदिक उपाय जो कि काजल आप सभी के घर पे अवेलेबल होगा। काजल से आप इन उपायों को कर लीजिए, ये आपके लिए बेहद खास रहेंगे। सबसे पहले तो काजल का टीका सुबह सुबह अपने माथे पे लगा दीजिएगा या कान के पीछे लगा दीजिएगा, ताकि वो आपके लिए अच्छा रहेगा, आपके कामों में रुकावटें नहीं आएंगी और आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। बाहर जाने से पहले, बाहर कहीं पर भी जाने से पहले अपने हाथ पर काजल लगा करके ज़रूर निकलिएगा, या फिर अपने हाथ पर काजल लगा करके उसको पानी से साफ करके और अपने शरीर पर कहीं पर भी काजल का टीका लगा करके निकल जाइएगा। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपका काम आसानी से बनते हुए नजर आएंगे, किसी तरह की कोई रुकावट नहीं आएगी। बहुत ज़्यादा बीमार हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं और बीमारी ठीक नहीं हो रही, सेहत बिल्कुल भी ठीक नहीं हो रही, तो आज के दिन में पूरे दिन में क्या करें, काजल का टीका अपने पाँव के तलवे पर लगा दीजिए, लेफ्ट और राइट दोनों तलवों पर लगा दीजिए और रात को सोने से पहले भी पाँव के तलवों पर काजल का टीका लगा करके सो जाइएगा, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आपके जीवन में कोई बहुत बड़ी समस्या चल रही है जो कि सॉल्व नहीं हो पा रही, कोई बहुत ही बड़ी परेशानी आपको परेशान कर रही है जो कि सॉल्व नहीं हो पा रही, एक वाइट पेपर लीजिएगा और उस पर किसी भी कलर के पेन से उस परेशानी को लिख दीजिएगा। उसके बाद आप सभी क्या करें, काजल युक्त पानी एक बाउल लीजिएगा, उसमें हल्का सा काजल मिला दीजिएगा और पानी मिला दीजिएगा और उस पानी में इस कागज को डुबो दीजिएगा और प्रार्थना कर लीजिएगा कि आपकी परेशानी जल्दी से जल्दी सॉल्व हो जाए, किसी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी आपको ना देखने को मिले। डेफिनेटली बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे और आप सभी की परेशानियां बड़े आराम से खत्म होते हुए नजर आएगी और आप बहुत अच्छे लेवल पे अपने आप को स्टेबल करते हुए नजर आएंगे। उम्मीद करता हूं कि ये दिन आपके लिए शानदार जाए और आप सभी अच्छे से परिवार के साथ इस दिन को एंजॉय करते हुए नजर आए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।